हेलो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिश्टर निवेधिता के बारे में सिश्टर निवेधिता शतंतका सेनानी थी मार्ग्रेट एलिजाबेद नोबिल नाम से उनका जन उत्तरी आयरलेंड के डगनान में 28 अक्टूबर 1866 को हुआ था अलेश्टर के कई परिवारों की तरह उनकी परिवार भी स्टाफवन्स का था और कई पीडियों से आयरलेंड में रह रहा था और व्यक्तिगत इमानदारी तथा नैतिक क्रत्यों पर ध्यान देता था सिस्टर निवेत्ता इंग्लैंड में पली बढ़ी जहां सुरुवात में एक ऐसे सिक्षावित के रूप में काम किया जिसकी रुची पैस्टले लौजी तथा फ्रोबिल के प्रगतिशील सिध्धानतों में थे 1895 में लंदन में स्वामी वियकानन से मिली और स्वामी वियकानन ने मार्गरेट को भारत आने की प्रेणा दी वे 1898 में उनकी शिष्यावन कौलकाता आए उस समय उनकी आयू तीस वर्स की थी, बोसपार्ड लेन में एक छोटे से घर में मार्ग रेट साधगी में रहने लगी और स्वैम को सामाजिक कारे में जोंगती है हिंदू बालिकाओं के लिए उन्होंने एक स्कूल खोला, लेक के दोरान रहत कारे किया, उन्हें राम करशने के पंथ में देखशित किया